नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर वरुण प्रभा और स्वागत करती हूं आप सभी लोगों का अपने इस चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं dna test के बारे में। dna यानी कि डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, ये आम बोलचाल की भाषा में अगर समझना चाहें तो हमारा जेनेटिक मटेरियल। तो डीएनए टेस्टिंग को जेनेटिक टेस्टिंग भी कहा जाता है। इस टेस्ट के द्वारा बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस प्राप्त होती हैं। एक्चुअली जो dna होता है वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन यानी कि एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में ट्रांसमिट होता है। तो इसको टेस्ट करने से बहुत सारी इन्फॉर्मेशन होती हैं जो हमें प्राप्त होती हैं। तो ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेस्ट है। तो आज के अपने इस वीडियो में हम इसी dna test के बारे में बात करेंगे, थोड़ा सा समझेंगे कि ये क्या होता है, किन कंडीशंस में इस टेस्ट को करवाया जाता है और इस टेस्ट को कैसे परफॉर्म किया जाता है। ये सारी चीज़ों के बारे में हम शॉर्ट में थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने के पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी कर लें ताकि आपका कोई भी जो अपडेट है वो मिस ना हो और मैं आप तक ऐसी अलग अलग मेडिकल टेस्ट इन्वेस्टिगेशन से जुड़ी जानकारियाँ लेकर आती रहूँ। तो आगे बढ़ते हैं। तो ये जो डीएनए टेस्टिंग या फिर जेनेटिक टेस्टिंग है, इसको के कई कारणों से यूज़ किया जाता है। जैसे कि अगर डीएनए सीक्वेंस के अगर हमारे डीएनए सीक्वेंस में कोई चेंज आया या फिर क्रोमोसोमल स्ट्रक्चर जानना है तो इन सारी चीज़ों के लिए हम इस टेस्ट को परफॉर्म करते हैं। उसके अलावा और भी कई सारे कारण हैं जिसके लिए इस टेस्ट को परफॉर्म किया जाता है। इस टेस्ट को पैटर्निटी टेस्टिंग के लिए भी यूज़ किया जाता है। उसके अलावा प्रीनेटल जेनेटिक टेस्टिंग यानी कि जो प्रेगनेंसी के दौरान बच्चे के पैदा होने के पहले ही उसकी जेनेटिक टेस्टिंग की जाती है, उसके दौरान भी इस टेस्ट को परफॉर्म किया जाता है। साथ ही साथ कई सारे क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशंस में भी इस टेस्ट को किया जाता है। उसके अलावा एंसेस्ट्री की जांच के लिए भी ये टेस्ट किया जाता है। उसके अलावा आजकल के टाइम पे इसका टेस्ट और भी कई कारणों से बढ़ गया है, इसका रेंज और ज़्यादा वाइड हो गया है। एक्चुअली इस टेस्ट को करने से कई सारी ऐसी जो बीमारियां होती हैं जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलती रहती हैं, जेनेटिकली जो ट्रांसमिट होती हैं, तो इस टेस्ट को करने से उनके बारे में भी काफ़ी जानकारी प्राप्त होती है। तो टाइमली जिनका ट्रीटमेंट स्टार्ट किया जा सकता है और आगे वो कंडीशन ज़्यादा ख़राब ना हो उनको बचाया जा सकता है। उसके अलावा कई सारी दवाइयों के इफ़ेक्ट को समझने के लिए इस टेस्ट को किया जाता है। कई सारे कैंसर्स भी होते हैं और भी कई सारी बीमारियाँ होती हैं जिनके बारे में इस टेस्ट को करने से काफ़ी ज़्यादा जानकारी उसके बारे में प्राप्त होती है। तो अब समझते हैं कि इस टेस्ट को कैसे परफॉर्म किया जाता है और क्या-क्या सैंपल्स की ज़रूरत पड़ती है और क्या-क्या प्रिकॉशंस लिए जाते हैं। तो इस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए जो हमें सैंपल्स चाहिए होते हैं वो ब्लड का सैंपल भी होता है, कई बार यूरिन का सैंपल होता है, कई बार हेयर का जो होता है बाल का मतलब सैंपल भी यूज़ किया जाता है, साथ ही साथ सलाइवा का सैंपल भी यूज़ किया जाता है। मतलब मैंने बताया कि इस टेस्ट में कई सारी इन्फॉर्मेशंस मिलती हैं, तो कि, किस तरीके की इन्फॉर्मेशन चाहिए, वो क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन के लिए है या पैटर्निटी के लिए है, एंसेस्ट्री के लिए है या फिर किसी डिजीज़ रिलेटेड है या फिर बच्चे में जो टेस्ट किया जा रहा है मतलब प्री नेटल टेस्ट है उसके लिए, तो ये सारा डिपेंड करता है और उसी हिसाब से सैंपल को लिया जाता है। मान लीजिए कि dna test करवा रहे हैं, उसमें स्पेशली जेनेटिक मटेरियल ही चाहिए, उसमें उसके लिए हम चीक सेल्स का भी इस्तेमाल करते हैं। तो इसी तरह से अलग-अलग जो टेस्ट है, मतलब कि क्या रिजल्ट हमें चाहिए, किस लिए हम कर रहे हैं, उसी तरह से सैंपल को इस्तेमाल किया जाता है। इस टेस्ट को करवाने के लिए एज सच किसी खास प्रिकॉशन की ज़रूरत नहीं होती है। अब समझते हैं कि किन किन टेक्निक्स के द्वारा इस टेस्ट को परफॉर्म किया जाता है। तो इस टेस्ट को करने के लिए पीसीआर का यूज़ किया जाता है, उसके अलावा ब्लॉटिंग टेक्निक्स होती हैं, माइक्रो एरे टेक्निक्स होते हैं, ये सारे जो टेक्निक्स हैं इनका इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन जो कॉमनली, जो सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज़ कर रहे हैं जेनेटिक स्ट्रक्चर और क्रोमोसोमल स्ट्रक्चर को समझने के लिए, उसके लिए पीसीआर जो टेस्ट है उसको प्रेफर किया जाता है। अच्छा, एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि ये जो टेस्ट है ये बहुत ही स्पेशल टाइप का टेस्ट है, तो इसको हर लैब में परफॉर्म नहीं किया जाता, मतलब छोटे लैब्स में यूजली परफॉर्म नहीं किए जाते हैं। इस टेस्ट को परफॉर्म यूजली बड़े लैब्स में ही किया जाता है। और हमेशा जो भी आप टेस्ट करवाते हैं, मैं सजेस्ट करती हूँ कि अच्छे लैब में ही वो टेस्ट करवाने चाहिए। एक रजिस्टर्ड लैब हो, रिलायबल लैब हो, वहीं पे टेस्ट करवाने चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा इनका जो रिपोर्ट होता है, जो रिजल्ट होता है, इंपॉर्टेंट होता है आपके डायग्नोसिस में और ट्रीटमेंट प्लानिंग में। तो अगर आपको भी ऐसे किसी लैब के बारे में जानकारी चाहिए तो हमारी टीम ने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक ऐसी लैब का लिंक दिया जिसकी आप मदद ले सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो को देखने के बाद आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है इस टेस्ट के टुवर्ड्स वो काफ़ी बड़ी होगी। उसके अलावा भी अगर आप कुछ और भी जानना चाहते हैं या किसी तरीके के और भी क्वेश्चंस हैं या कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाके हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।